अभी पाँच करोड़ केसेस पेंडिंग है पूरे इंडिया में, और जिन पाँच करोड़ केसेस पेंडिंग है इंडिया में, और जिन जिनको कंप्लीट करने के लिए, जिनको जिनके ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स के लिए सिर्फ तीस पैंतीस हज़ार जजेस हैं।
पाँच करोड़ पेंडिंग, अरे बाप।
तिहाड़ जेल में गैंग राइवल्स जो थे आपस में, उनकी आपस में लड़ाई हो गई। किसी घर का एक बच्चा अंदर जाता है तो ये समझ लो सर एक घर नहीं जाता, पूरा का पूरा घर अंदर जाता है। लोगों के घरों में चूल्हा तक नहीं जलता। मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं। जिस दिन इस वकालत की दुनिया में मैंने कदम रखा था ना सर, उस दिन एक प्रण मैंने लिया था कि तीन लोगों के केसेस कभी नहीं लूँगा। उस लेडी को जिसको एक्चुअल में नीड है, जिसका हस्बैंड रात को दारू पी के आ रहा है, बहुत केसेस में ऐसा देखने को मिला है जो प्रॉपर एक बिजनेस चल रहा है कि लड़की जो है फॉल्स रेप एलिगेशंस लगाती है लड़के पे।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच बेहद अमेजिंग पर्सनालिटी मौजूद हैं। ये एडवोकेट हैं, ऑथर हैं, मॉडल हैं, एजुकेटर हैं, पॉलिटिकल एडवाइज़र हैं और क्रिमिनल लॉ में पीएचडी भी कर रहे हैं। So please welcome Sagar Panghal ji in between us. Sagar ji, thank you so much for coming on a show.
Thank you so very much sir for inviting me.
So how it started, कैसे ये क्रिमिनल एडवोकेट की जर्नी आपकी शुरू हुई, कहाँ से प्रेरणा मिली आपको?
सर मेरे प्रेरणा स्रोत जो इसमें रहे वो मेरे दादाजी स्वर्गीय चौधरी उदय सिंह नंबरदार। मैं हरियाणा के रोहतक ज़िले से आता हूँ और मेरे दादाजी की बड़ी इच्छा थी कभी से कि घर में कोई तो वकील हो। तो बड़े भाई जो हैं वो अपना डिफरेंट डिफरेंट उसमें निकल गए। तो he was always be like कि जब वो छोटे से बचपन से ही मेरे को देखते आ रहे थे कि यार तेरे में कुछ लग रहा है, तू कुछ करेगा, तू तू कुछ अपना वकालत साइड जाके कर। तो तभी से एक इच्छा मेरे भी मन में हुई और जब मैं बिल्कुल छोटा सा था तभी से वो मेरे को कोर्ट कचहरियों के चक्कर लगाने के लिए मेरे को अपने साथ लेके जाते थे और बोलते थे। और जब उनकी उंगली मैं पकड़ता था तो उसमें ऐसा लगता था कि एक पूरा युग मेरे साथ चल रहा है। तो एक इतना मुझे प्रेरणा उनसे मिलती थी, बोलते थे, बचपन से ही मुझे सिखाने लगे थे कि ये जज होता है, ये रीडर साहब होते हैं, स्टेनो इनका ये काम होता है। मुझे जुडिशरी सिस्टम के बारे में बताने लगे थे, हाउ पार्लियामेंट वर्क्स, ये सब बताने लगे थे। तो एक इवेंचुअली एक मेरा जो है डेवलप हुआ उसमें। तभी मैंने सोचा मैं क्या I should pursue this career as my
lovely. So इसमें भी क्राइम पे जो फोकस गया उसका कोई स्पेसिफिक कोई पर्सनल रीजन था या इंटरेस्ट था कुछ?
पर्सनल रीज़न तो सर एज सच नहीं रहा, लेकिन हाँ ये कह सकते हो मेरा पर्सनल इंटरेस्ट रहा इसमें।
यस,
सिविल में और प्रॉपर्टी रिलेटेड जो केसेस हैं उसमें देखिए, हालांकि ऐसी बात नहीं है, I do deal in cases like this, but कई बार क्या होता है ना, हमारे यंग जनरेशन के लिए हमारी पढ़ाई, मैंने सिम्बायोसिस पुणे से पढ़ाई की, हमारी पढ़ाई में कई बार जैसे uh, इसको बोलते हैं, इनको बोलते हैं दीवानी केसेस, दीवानी एंड फौजदारी, फौजदारी is for criminal and Diwani is for civil cases.
कई बार खेवट, खसरा, पटवारी और इन सबसे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम यंग जनरेशन को नहीं पता होती। एंड क्रिमिनल में मेरा हमेशा से एक इंटरेस्ट रहा, और क्रिमिनल भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, जिसमें साइबर क्राइम हुआ, आपके N D P S related cases हुए, चाहे आपके एक्साइज रिलेटेड, चाहे आपका अल्कोहल या शराब तस्करी या जिस तरह से रिलेटेड ऐसे सारे केसेस। तो इनमें इवेंचुअली मेरा पर्सनल, मेरा जो इंटरेस्ट है वो डेवलप होता गया।
ओके, सो जैसे ये क्राइम में आप इवॉल्व करते गए, अभी कल मेरे एक गेस्ट थे तो जब मैं उनसे बात कर रहा था तो उनका एक बार जीवन में मन हुआ था क्रिमिनल लॉयर बनने का, लेकिन उनकी मदर ने ऐसा कहा कि तू कुछ भी बन जा लेकिन ये नहीं बनने दूंगी, क्योंकि उन्होंने पिक्चरें देखी थी कि पिक्चरों में जो क्रिमिनल लॉयर होते हैं उनकी बड़ी डेंजरस लाइफ होती है, उन पर अटैक हो जाता है, ये हो जाता है। सो कभी आपकी मदर ने कोई ऑब्जेक्शन उठाया इस पर कि ये रिस्की फील्ड हो सकता है?
सही बताऊं तो सर अभी भी डरती है मम्मी, तो अभी भी कहती है ना इस टाइप इस टाइप का केस, मैं मैं क्या मम्मी इस टाइप का कुछ केस आया, इस टाइप घर पे बात बात होती है तो बोला ना बेटा कोई ज़रूरत नहीं है क्या। मैं क्या मम्मी ऐसे कैसी बात कर रहे हो, ये कुछ नहीं होता मतलब। लेकिन सर देखिए बहुत सारा प्रेशर भी रहता है, बहुत सारा एक्सटर्नल प्रेशर भी रहता है, डिफरेंट डिफरेंट तरीक़ों से बहुत ऐसी हार्डकोर लाइफ है कि you never know within flick of seconds क्या हो जाए आपके साथ, क्योंकि you deal with actual criminals, right. अब आप देखिए दो बंदे हैं ए और जेड, ए ने जेड के ऊपर कुछ क्राइम किया, जेड जो है वो थोड़ा क्रिमिनल एक्टिविटी ज़्यादा करता है, वो करता है। अगर मैं ए को उससे बचा रहा हूँ तो ऑब्वियसली मैं जेड का दुश्मन बन रहा हूँ, लेमन लैंग्वेज में कहूँ तो।
दुश्मन बन रहा हूँ।
और अगर मैं फिर ए के सामने बैकआउट कर जाऊँ तो ए ए से भी मैं दुश्मनी तो मोल ले ही रहा हूँ ना, क्योंकि मैं जेड से डर गया भाई इसलिए वो। तो सर हमें कई सारी चीज़ें मेंटेन करके बैलेंस करके चलनी पड़ती है। बट येस डर तो देखो लगता ही है। अब इतने तो हम तो कोई ऐसे गैंगस्टर टाइप के तो है नहीं, है ना, हमारा भी घर परिवार और वो सब है, तो थोड़ा बहुत तो लगता ही है। बट फिर डर गए तो फिर क्या। लेकिन हाँ, जब आपको इस पेशे से एक मोहब्बत हो तो फिर आपको एक कर गुजरने की जो क्षमता रहती है, फिर ये सब चीज़ें फीकी पड़ती हैं उसके सामने।
लवली। सो ये रिस्क फैक्टर तो मतलब रियल है,
बिल्कुल है जी, बिल्कुल है।
रहता है। कभी कोई थ्रेट मिला हो या कोई ऐसा कुछ एक्सटर्नल प्रेशर हुआ है?
नहीं, थैंकफुली अभी तक तो नहीं हुआ है, लेकिन हाँ सर कभी कभी ऐसे केसेस हो जाते हैं कि सपोज़ देखो क्या होता है कि, कि आ, कभी कोई दूसरा सामने वाला लॉयर हमें कोई पर्टिकुलर केस में बैठने के लिए बोलता है कि यू विल, इसका मतलब कि you will not appear in this case. मैं क्या, क्यों भाई, मेरा क्लाइंट है, मेरा क्लाइंट मेरे को आके बोल रहा है, वो मेरे ऊपर अगर भरोसा जता रहा है तो मेरे भी कुछ लीगल प्रोफेशनल एंड एथिक्स हैं, how can I back out. तो वो फिर एक्सटर्नल प्रेशर लेके आता है, लोगों के फ़ोन करवाता है कि बैकआउट कर लो केस से, या मूव मूव आउट करो, या जो भी है नहीं करना। बट सर उस चीज़ को मैं उस प्रैक्टिस को बिल्कुल ठीक नहीं मानता, ये मेरा पर्सनल वो है। हर क्लाइंट को रिप्रेजेंट करने का आपका एक अधिकार है और आपको करना भी चाहिए। जब आपके सामने कोई भरोसा लेके आपके पास आ रहा है तो आपको किसी और के बोलने पे अपने क्लाइंट के भरोसे को नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि उसकी होप्स आपके सामने वाले बंदे की बातों से बहुत ऊंची है।
करेक्ट? तो इस सब चीज़ों से, इस सब चीज़ों से लोगों को भी थोड़ा समझना चाहिए और ऐसा नहीं होना चाहिए इस फ्रेटर्निटी में बेसिकली।
लवली। सो कभी ऐसा हुआ कि आई थिंक आप एज एन एडवोकेट जब आप क्लाइंट लेते हैं तो आपको आइडिया होता है कि ये गिल्टी है कि नहीं है, या कैसे, या सेंस हो जाता है आपको?
हो जाता है, हो जाता है। मैं देखिए हमेशा अपने क्लाइंट से एक बात बोलता हूँ, और सर इसमें शायद अगर मैं कहूँ तो मेरे में एक ये कमी भी है, मेरा जो ऐसी चीज़ों से डील करने का जो कोपिंग मैकेनिज्म है ना, वो थोड़ा सा एग्रेसिव है, जिस पे मुझे हालांकि मुझे लगता है मुझे काम करना चाहिए। वो क्यों होता है? क्योंकि मैं हमेशा अपने क्लाइंट को बोलता हूँ कि भाई कुछ भी हो ना, अगर क्राइम किया है ना तो मेरे को सही सही बता दियो, अगर सही सही बता दोगे तो बचा के ले आऊँगा, अगर नहीं बता पाओगे तो फिर मेरे हाथ से बात निकल जाएगी। और कई बार मैंने ये भी देखा है कि क्लाइंट, साहब जी नहीं कमाल कर रहे हो, मैंने तो कुछ किया ही नहीं, झूठ बोल रहा है अगला। और वो हमको इस तरह से आगे बताता है कि at the at the at some point of time मेरे को भी लगता है कि यार ना भी किया हो, क्योंकि वो बिल्कुल ही छुपाता है। मैं क्या यार छुपाने का फ़ायदा क्या है, जब पुलिस आएगी इन्वेस्टिगेशन करेगी कहीं ना कहीं तो पता चलेगा ना। जुडिशरी है यार, जुडिशरी मतलब जो बैठी है वो सब, वो सिर्फ पेपर के आधार पे तो चल रही है, लेकिन उसके सामने जो इन्वेस्टिगेशन होके सारी चीज़ें आ रही हैं वो तो झूठ नहीं हो सकती ना।
राइट।
और कई बार हमें at the time of evidence लिखवाते वक्त या फिर एट द टाइम ऑफ कि जब आपकी प्रोसीडिंग्स चल रही हो, जब हमें पता चलता है कि हाँ यार ये झूठ बोल रहा है, मेरा सर खून खोलता है। <laughs> तो मतलब सही में मैं आपके मतलब मैं आपको सही बताऊं तो ये एक चीज़ आपको कभी भी बीइंग अ क्लाइंट अपने लॉयर के लॉयर से कभी कुछ नहीं छुपाना चाहिए, क्योंकि if you are engaging him, he is there to help you.
Right.
वो आपको ऐसा नहीं है कि हाँ, और एक लॉयर क्लाइंट प्रिविलेज होती है सर, जो हमको पढ़ाया जाता है फिफ्थ ईयर में एक चैप्टर आता है लीगल प्रोफेशन एंड एथिक्स, उसमें लॉयर क्लाइंट प्रिविलेज नाम की एक चीज़ पढ़ाई जाती है, जो कि मैंने तो देखो बहुत भली भांति पढ़ी भी है और उस पर मैं अमल भी करता हूँ।
And we deserve to know the truth.
मैं तो किसी को नहीं बताऊँ अगर लॉयर ने किसी ने कोई अगर किसी क्लाइंट ने कुछ क्राइम भी किया है तो, बट अपने उसको तो बताओ।
Beautifully said. सो अभी इतने सारे आपको केसेस मिलते होंगे, सो अभी क्या लेटेस्ट ट्रेंड है? मैं कहीं पढ़ रहा था कुछ superstitious crime, superstition based crime, या फिर जो ये ऑनर किलिंग है, जैसे आप हरियाणा से आते हैं, काफ़ी ज़्यादा बार नाम जोड़ा जाता है हरियाणा में ऑनर किलिंग का, तो आई एम नॉट श्योर कि वो कितना सच है क्या है, बट काफ़ी पिक्चरों में जहाँ तक मैंने देखा है तो ऑनर किलिंग बहुत बताई जाती है।
वो अब टीआरपी के लिए है पिक्चरों में, अब ये ज़माना गया।
ओके।
हाँ, मैं बिल्कुल हरियाणा के बिल्कुल रूट से आता हूँ और मैं आज के दिन में चाहे कितना भी बड़ा हो के मैं चाहे कितने भी कहाँ पे भी चला जाऊँ, लेकिन मैं सर आज के दिन भी ज़मीन से जुड़ा हुआ आदमी हूँ।
जी।
और मैं इन सब चीज़ों को ना तो मैंने देखी और ना मैं उनको मानता। और आज के दिन हर जगह लोगों में एक एजुकेशन और अवेयरनेस जो आई है उसके हिसाब से इस चीज़ को बहुत नॉर्मलाइज किया गया है।
तो यानी कि इसके कोई केसेस ज़्यादा आ नहीं रहे हैं अभी ऑनर किलिंग के, यानी टीवी का मामला ज़्यादा है।
ऐसा कुछ नहीं है। नहीं, आजकल कोई केसेस नहीं आ रहे सर। टीवी का मामला ज़्यादा रखा, उनको टीआरपी चाहिए आज के लोग। और मुझे मुझे बहुत फ़ख्र फील होता है ये बताते हुए कि हमारे हरियाणा के लोग इतने एजुकेटेड और इतने अवेयर हो चुके हैं आज के दिन।
मेरे को एक केस याद आ रहा है इसमें, जो ये बुरारी केस हुआ था एक, जिसमें बारह तेरह लोगों ने एक साथ सुसाइड की थी। आई थिंक वो इसी कैटेगरी में आएगा। किस कैसे आएगा?
वो इसी कैटेगरी में आता है सर।
राइट।
वो तो उन्होंने सारे के सारे लोगों ने ही वो हो गए थे, सुसाइड किया था ना अटेम्प्ट। अभी रिसेंटली मैं अगर आपको बात बताऊँ, ऐसे भी केस आते हैं। So there was a there was a husband जिसका एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा था, और जो लेडी थी वो लेडी ने कहा कि जिसके साथ चल रहा था उसने बोला कि यार you should marry me now and अपनी वाइफ को छोड़ दे।
ठीक है। हाँ।
वो बोला यार कैसे छोड़ दूँ, वाइफ भी और एक बच्चा भी है, मैं बच्चे से बहुत प्यार करता हूँ, वाइफ को छोड़ देता मैं बच्चे को नहीं छोड़ सकता। बच्चे को तो रख लेगी? बोला नहीं ऐसे कैसे रख लूँगी। और मोस्टली केसेस में यही होता है मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स और इन सब में कि बच, बच्चे की कस्टडी जो है मदर के पास जाती है। तो उसने क्या किया, उस लेडी ने जो एक्स्ट्रा मैरिटल जिसके साथ चल रहा था उस लेडी ने अपने लवर को बुलाया और इन द मीनवाइल उसने टाइमिंग देखा कि उसकी वाइफ भी बाहर गई हुई है और उसने शी किल्ड दैट बॉय उसके घर जाके और बेड के ड्रॉर में छुपा दिया।
ओह
उसको मार के, छोटा बच्चा था, बेड के ड्रॉर में छुपा दिया। जब वो पता चला उसमें से वो ब्लड के और वो निकले और इस टाइप से करके, तो ये इस तरह के भी वो चल रहा है क्यों, क्योंकि उसको किसी बाबा ने बता रखा था कि अगर तू उसको kill, if you will kill him तो तुम्हारी शादी पक्की है।
अरे बाप रे।
तो इस लेवल का भी, इस स्तर पे भी लोग आ चुके हैं सर। और मोस्टली मर्डर केसेस में लव ट्रायंगल का एक बहुत अच्छा खासा एक मैंने पर्सनली मैं बताऊं तो मैंने देखा है। अभी रिसेंटली एक केस है, हालांकि वो क्लाइंट अभी है बट वो केस पाँच साल पहले का है, लेकिन अभी तक वो जेल में है।
ओके
उस बंदे ने मारा भी नहीं। क्या हुआ, उसके बड़े भाई का किसी के साथ अफेयर था और जिसके साथ अफेयर था उस लेडी ने उसके बड़े भाई को किसी चीज़ से आके ऐसे बुलाया एक दिल्ली में एक जगह पे, और वहाँ पे उन दोनों की आपस में लड़ाई झगड़ा हो गया। जो लेडी थी उसका हस्बैंड आ गया, उन आपस में लड़ाई झगड़ा हो गया, and that man killed that boy, killed that husband of that wife of of that girl. और ये हो गया। अब उसको पता भी नहीं था, he was not even a part of that conspiracy, he was not even a conspirator. Murder के केसेस में क्या हो रहा है, क्राइम एक बंदा करता है, पकड़े दस जाते हैं। समझ रहे हैं सर, ये बहुत बड़ा वो है। और फिर उन बाकी नौ लोगों को ये बताते बताते महीने बीत जाते हैं कि सर हमारी लोकेशन निकलवा लीजिए, हम मौकाए मौकाए वारदात पे मौजूद भी नहीं थे।
राइट।
इससे क्या हो रहा है, स्पीडी प्रोसेस जो होना चाहिए केसेस का वो बहुत कम हो रहा है, वो नहीं बढ़ रहा है, राइट। इसलिए फाइल्स पे फाइल्स चढ़ती जा रही है, पेंडिंग्स चल रही हैं, और जिन दस बंदों में से दसों को पकड़ा वो सारे के सारे जेल में बंद हैं, उनकी जवानी खराब।
उनका उनका फैमिली ख़राब, उनका करियर ख़राब, राइट सर? तो एक बहुत सारी चीज़ें जुड़ी होती हैं। एक सिर्फ किसी घर का एक बच्चा अंदर जाता है तो ये समझ लो सर एक घर नहीं जाता, पूरा का पूरा घर अंदर जाता है। लोगों के घरों में चूल्हा तक नहीं जलता, मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं, और इनोसेंट, जिनका कोई कसूर ना हो या फिर जो उस कॉन्स्पिरेसी का पार्ट भी ना हो। तो ऐसे भी चीज़ें हैं सर जो हमें देखने को मिलती हैं।
तो कहाँ पे लैकिंग है सिस्टम, मतलब वेयर इट इज़ लैकिंग? एक तो आपने कहा स्पीड पे, तो क्या सरकार कुछ करती है इस पे? Are they taking some steps कि एटलीस्ट इनोसेंट लोग ना जाएं?
देखिए सर, वो तो आपका एक इन्वेस्टिगेशन का एक वो ज़रिया है, आप इन्वेस्टिगेशन होएगी प्रॉपर और उन सब में है। बट हाँ, सरकार को आपके चैनल के माध्यम से मैं सरकार से गुजारिश ज़रूर करना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जजेस की भर्ती कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस मैन को रिक्रूट कीजिए, क्योंकि एक हैसल फ्री वर्क और एक फ्रिक्शनलेस चलने के लिए इन सब चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी पाँच करोड़ केसेस पेंडिंग है पूरे इंडिया में, और जिन पाँच करोड़ केसेस पेंडिंग है इंडिया में, और जिन जिनको कंप्लीट करने के लिए, जिनको जिनके ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स के लिए सिर्फ तीस पैंतीस हज़ार जजेस हैं।
पाँच करोड़ पेंडिंग, अरे बाप, तीस पैंतीस हज़ार जजेस हैं और पाँच करोड़ केसेस हैं।
दिल्ली पुलिस में दिल्ली पुलिस में पुलिस के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर है कि वहाँ पे जो सब इंस्पेक्टर्स इंस्पेक्टर्स हैं उनको छुट्टी लेनी पड़ती है थाने में बैठ के काम करने के लिए, फिर भी वो घर नहीं जा पाते जस्ट बिकॉज उनका काम इतना ज़्यादा पेंडिंग है और और काम आने लग जाता है। तो छुट्टी लेके भी घर नहीं जाते अपने बीवी बच्चों के पास, वहीं पे थाने में रह के अपनी पेंडिंग फाइल्स कंप्लीट करते हैं। तो सर ये आप इस चीज़ को समझिए ना, और एक we are not we are humans, we are not machines. हम कहाँ से इतना काम कर पाएंगे, हमारी एफिशिएंसी लैक करेगी, राइट?
सो ट्रू, एफिशिएंसी, mental health भी खराब होगी।
फिर अब वही चीज़ें हैं। अब अब प्रोसेस प्रोसेस इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है कि क्राइम किया किसी दूसरे स्टेट में, उसको वहाँ पे जाने के लिए बाद में एड्रेस वेरीफाई तक करना पड़ता है। अब सपोज अब मैं दिल्ली से मुंबई आ रहा हूँ सर आपके पास, राइट? अब मुझे एक सिर्फ एड्रेस वेरीफाई करने के लिए मैं वहाँ से यहाँ आया, यहाँ से वहाँ हुआ, मेरा फटीग कितना हुआ, मेरा खर्चा कितना लगा, मेरे को कितना प्रॉब्लम हुआ, बंदा यहाँ पे उनके एड्रेस वेरीफाई हुआ या ना भी हुआ, that is another concept all together.
थोड़ा और मैन पावर लाने की ज़रूरत है ताकि और एफिशिएंट हो जाए सिस्टम, क्योंकि इंडिया कंट्री इतना बड़ा है एक तो I think that is also a problem, so such a big population is there.
Population इतनी ज़्यादा है, correct
और कौन से आजकल जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आ रही है तो रिसेंटली बहुत ऐसे क्राइम्स आते हैं जो टेक्नोलॉजी रिलेटेड है कि व्हाट्सएप पे कॉल करते हैं, फिर आप थोड़ी देर बात करते हैं, फिर कुछ बैंक से पैसा निकाल ले, ले जाते हैं। सो ये सब क्या चल रहा है, मतलब
सर देखिए, ये सब है एआई का कमाल। एआई से पहले भी अगर मैं आऊँ टेक्नोलॉजी के ऊपर, तो जितना ज़्यादा टेक्नोलॉजी बढ़ेगी उतने ज़्यादा क्राइम्स बढ़ेंगे, और जो कि बढ़ने भी लग रहे हैं। चाहे आप एनी डेस्क के थ्रू मैं आपके पूरे लैपटॉप का कोड कोड के थ्रू मैं पूरे लैपटॉप का एक्सेस लेके आपके बैंक अकाउंट के अंदर घुस के आपको पूरा फंड्स निकाल सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ।
ट्रांस फंड्स ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं।
एट राइट क्विक सपोर्ट, कई सारे ऐसे इस टाइप से आ रखे हैं।
एआई के through video cloning, voice cloning. अब आपको कॉल आएगा एक आपके किसी भी भाई से या मॉम डैड से या किसी से भी कि बेटा मुझे एक लाख रुपए चाहिए, आप मेरे उसमें ट्रांसफ़र करवा दो, मैं कहीं बाहर हूँ और मैं फंस गया और एटीएम नहीं चल रहा है या कार्ड नहीं चल रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, आरटीजीएस नहीं हो रही है, कुछ भी। आप कहेंगे कि ठीक है जी मैं भेजता हूँ। ऑलवेज क्रॉस कंफर्म दैट, क्योंकि वो वीडियो क्लोनिंग या वॉइस क्लोनिंग के थ्रू आपको एक अननोन नंबर से कॉल आएगा,
आप ही का किसी आदमी बन के,
आपको नहीं पता सामने साइड कौन है, आपको एक अननोन नंबर से कॉल आएगा, the moment you will pick it up, और वो दो सेकंड तीन सेकंड के अंदर कट जाएगा। आपको बीस मिनट आधे घंटे के बाद आपके व्हाट्सएप पे एक वीडियो आएगी जिसमें चेहरा आपका होगा योगेंद्र जी, लेकिन शरीर जो है आपका वो वो किसी और का, कोई कोई भी न्यूड पिक्चर है कैसा भी कर देंगे। And they then they will ask you to send fifty thousand rupees, one lakh rupees, जितना भी, कि अदरवाइज हम इसको वो कर देंगे। Since you are star on social media, आप एकदम से सोचोगे यार मेरी पूरी इमेज टार्निश हो जाएगी।
राइट,
आप कहोगे भाई अकाउंट नंबर दे, वो करता हूँ, वीडियो डिलीट कर। और ये सबसे बैड टैक्टिस है, आपको इसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। जब आपके पास जैसा भी कभी ऐसा कोई भी कॉल आता है जिसको आपको कि कोई भी धमकी दे रहा है कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, उसको सिर्फ एक बात बोलने का, वो कुछ नहीं कर सकता, वो कुछ नहीं उखाड़ सकता।
उल्टा फंसेगा और अगर किया तो
वो नहीं, उससे पहले वो आपके रिलेटिव्स को, आपके फ्रेंड सर्कल में पाँच सात लोगों, दस लोगों को वो वीडियो भेजेगा भी, और फिर वो आपको कॉल करेंगे भाई ये क्या चल रहा है राठौर साहब। आप फिर डर जाओगे यार ये तो मेरा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पब्लिक मीडिया पे जाके बहुत नेक्स्ट लेवल वो कर देगा। ऑलवेज फाइल अ कंप्लेंट, क्योंकि आपने एक लाख रुपए दे दिए, वो आपसे दो दिन या पाँच दिन बाद एक लाख फिर मांगेगा।
एक बार दे दिया तो फिर तो
एक बार दे दिया तो दे दिया सर, वो कुछ नहीं कर सकता उसका।
अभी मैं थोड़े दिन पहले मैं शूट कर रहा था एक podcast दुबई से, रिजवान शाहजन, अगर आपने नाम सुना हो तो रिजवान शाहजन डेन्यू प्रॉपर्टीज़ है, बहुत बड़े बिल्डर हैं दुबई के, one of the top real estate builder है।
हाँ,
तो वो एक केस ऐसा बता रहे थे कि जिसमें किसी ने उनके किसी रिलेटिव को कॉल किया, रिजवान शाहजन बन के कॉल किया और कॉल करके उससे एक लाख दिराम ले लिए, ट्रांसफ़र करवा लिए, ट्रांसफ़र बिना कंफर्म किए ट्रांसफ़र करा लिए, और फिर बाद में कॉल करके और उनसे दो तीन दिन बाद पूछा करा तो फिर पता चला कि भाई मैंने तो कोई कॉल ही नहीं किया, मैंने तो कोई ट्रांसफ़र मांगा ही नहीं है। फिर बाद में चेक किया अकाउंट नंबर वगैरह तो कोई और ही था, रैंडम इंसान था।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इतनी खतरनाक चीज़ है सर, अगर ये नुकसान उतारने पे पहुंच जाए ना, बहुत नेक्स्ट लेवल नुकसान कर सकती है, इतना डैमेज कर सकती है to the human society and all, जो आप सोच भी नहीं सकते। वो आपके बोलने से तो रिलेटेड है ही है, वो आपके ब्रेन से भी कनेक्टेड है।
अगर आप सोच रहे हो ना सर कुछ कि ठीक है, मतलब कोई भी किसी चीज़ से रिलेटेड, आपको अपने ऐप्स के थ्रू, आपको अपना फेसबुक इंस्टाग्राम के थ्रू ये पता चल जाएगा कि मैं ये सोच रहा था। आपके, आप कोई भी बुक सोच लो, वो कहीं ना कहीं अमेज़न से वो रिलेटेड आ जाएगी। मैं और आ, मेरे डैड एक दिन बात कर रहे थे कि भाई कौन सी गाड़ी बढ़िया, कौन सी लेनी चाहिए, एम जी हेक्टर या टाटा हैरियर, इस टाइप से बात कर रहे थे। आधे घंटे के बाद सर मैंने अपना इंस्टा फेसबुक चलाया, उस पर हाँ ऐड आने लग गया उसका।
ऐड दिखने लग गया,
तो मतलब कि किस तरह से कैच करता है आपकी चीज़ों को।
even they have access to our microphone, microphone, gallery, everything they have access.
They have access to everything. बिल्कुल बिल्कुल सर, आपके क्लॉक अलार्म जो होता है उस तक एक्सेस है आपका।
<laughs>
मैं अभी दो तीन महीने पहले बात है, जब समर वेकेशन थे, तो मैं थोड़ा सा सोचा कि मैं सुबह I wake up early in the morning, थोड़ा motivation आया, थोड़ा रनिंग वनिंग और ये सब स्टार्ट करूँगा सुबह भी। तो मैं एक दिन उठा, क्योंकि मैंने अलार्म पाँच बजे का लगाया। अगले दिन फिर उठा, पाँच बजे का अलार्म। तीसरे दिन मेरे हौसले थोड़े से परस्त हो गए और मैं वही <laughs> मैं वही नौ दस बजे उठा। उठते मैंने फ़ोन चलाया, यूट्यूब वगैरह चलाया कि उठूँगा आराम से। सबसे पहले टॉप पे आया सुबह पाँच उठ सुबह पाँच बजे उठने के फ़ायदे। यूट्यूब को कैसे पता कि मैं सुबह पाँच बजे, क्योंकि वो मेरे अलार्म से कनेक्टेड था, राइट? और वो उससे कैप्चर कर रहा था कि ये बंदा दो दिन से उठ रहा है, तीसरे दिन इसको जोश जगाओ और इसको पाँच बजे उठाओ। तो ये एआई इतनी खतरनाक चीज़ है।
So true. They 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 are tracking every activity, behavior, interest, सब कुछ ट्रैक करते हैं।
Correct correct. जैसे अभी पीछे सी पेगासुस और वो सब आए थे, आपने देखा होगा, वो एक्सट्रीम लेवल है, उतना भी नॉर्मल सोसाइटी में आ जाएगा आने वाले दस एक साल में। एंड देख लेना सर, आपका फ़ोन आपका सबसे बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट है। आपका फ़ोन कहाँ रखा है, उसका उसका जो आपका कैमरा चालू है, वॉइस रिकॉर्डिंग चालू है, सब कुछ सुनाई दे रहा है, सब कुछ है, सब कुछ है उनके हाथ में होगा साइबर फ्रॉड्स के।
लवली। सो कई बार ये इतने सारे केसेस हैंडल करते करते कई बार ऐसे क्राइम बार बार जब सबकॉन्शियस पे हिट हो और आप बार बार देखें तो how do you deal with this? क्या आपको भी इम्पैक्ट करता है जब इतना आप क्राइम सुनते हैं, जब एक एक तरीके से एक क्लाइंट की तरह ना देख करके एक मानव को देख रहे हैं हम कि एक मनुष्य ऐसा हो सकता है, एक ह्यूमन बीइंग के अंदर ये ये टेंडेंसीज हो सकती हैं, तो डज that impact you? आपको इम्पैक्ट करती हो?
करती तो है सर, आखिर हम भी तो इंसान हैं। और जब हम एक्चुअल लाइफ में ये सब होते हुए देख रहे हैं, अभी एक रिसेंटली केस की बात अगर मैं बताऊं, उस बंदे ने उसको पैंतीस से सैंतीस बार उसको स्टैब किया। थर्टी फाइव टाइम्स अगर आप किसी को स्टैब कर रहे हो तो आप क्या आप इतने खूंखार हो गए कि आपको किसी का डर नहीं है? क्या लॉ, क्या कानून, क्या पुलिस, क्या जुडिशरी, और आप उसको लगातार स्टेप करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, बशर्ते आप ये भी नहीं देख रहे हो कि उसके शरीर का कौन सा पार्ट है। आप उसको चेस्ट में मार रहे हो, आप उसको गले में मार रहे हो, आप उसको फेस पे मार रहे हो। अभी आपने एक न्यूज़ पढ़ी होगी, तिहाड़ जेल में गैंग राइवल्स जो थे आपस में, उनकी आपस में लड़ाई हो गई और there was this one person जिसको टारगेट किया गया, वो खुद भी एक गैंगस्टर ही था। तो उन्होंने क्या किया, जेल में जो कैंटीन से चम्मच ले गए आए, उस चम्मच को पत्थर पे घसीट रगड़ा। वो इतनी देर तक रगड़ा कि वो जो चम्मच थी वो काफ़ी शार्प हो गई। And then they use that spoon as an object to kill that person.
ओहो,
तो आप ये समझिए कि वेपन किसी भी चीज़ को बनाया जा सकता है। तो इतना ज़्यादा होता है। तो सर ऐसे ऐसे इंस्टेंसेस अगर हम सुनते हैं और अगर हम उनको सामने अपने सामने बैठे देखते हैं, या तो वो विक्टिम हो या फिर जो जो करने वाला हो, जो द एग्रीड पार्टी हो, या फिर जो जिसने क्राइम किया हो।
करने वाला हो, कल्प्रिट हो।
तो अगर हम ऐसा देखते हैं तो देखो दिल तो हमारा भी हिलता ही है कि यार अब जो कभी से फिल्मों में देखा, कभी से ऐसे देखना है, जिसको हमने सोचा एक कि एक हाँ एक सुपर चीज़ ऐसी भी चीज़ होती होंगी, जब वो एक्चुअल लाइफ में देखते हैं तो प्रॉब्लम तो होती है। मतलब
Then how do you deal with it? क्या कोई प्रैक्टिसेस हैं जो आप करते हैं?
प्रैक्टिसेस तो ऐसा सच नहीं है, दिमाग को सुलझाते हैं, बहलाते हैं। I am athlete also, I go for run.
Running कर लेते हैं, वॉक कर लेते हैं।
हाँ वो कर लेते हैं, ठीक है।
<laughs>
अब तो खैर इतना ज़्यादा नहीं होता, स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा होता था, अब तो इट इट वाज लाइक कि ठीक है यार, थोड़ा सा नॉर्मलाइज होने लग गया है अब, अब इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन स्टार्टिंग में तो होता था कि यार ऐसा भी होता है, ऐसा भी किया उसने।
तो नॉर्मलाइज हो गया है। तो जब इतनी हैक्टिक लाइफ चलती है तो कभी अगर बर्नआउट हो या स्ट्रेस महसूस हो तो कैसे डील करते हो उससे आप?
मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के बिल्कुल ब्रेक लेता हूँ, बाहर चला जाता हूँ, दोस्तों के पास चला जाता हूँ थोड़ा, हाँ चिल विल ठीक है, अब इतना और ज़्यादा नहीं है।
<laughs>
जब बहुत बर्नआउट हो जाता है तो मैं क्या, now I have to give some time to me.
कोई meditation या कोई कोई एक्सरसाइज या कुछ आपके रूटीन में रहता है?
Meditation meditation मैं करता नहीं हूँ, मुझे करना चाहिए।
<laughs>
<laughs> meditation करने का टाइम ही नहीं मिलता। कई बार तो ये होता है meditation मैंने सोचा बहुत है लाइफ में करूँगा, मैं करने जाता हूँ, इधर उधर ध्यान चला जाता है, अरे आज ये केस की फाइल लगी, अरे ये लगा, अरे उसमें क्या, फिर वो नहीं हो पाता meditation. मेरा meditation फिर वो फाइलों में या क्लाइंटों के बीच ही हो जाता है, वहीं निकल जाता है सारा, वहीं पे ही है जो कुछ है।
वहीं पे चलता है फिर। तो आपने किताबें भी लिखी हैं, तो ऑथर की जर्नी कैसे चालू हुई आपकी? How you started writing?
मेरे जो गुरु भी रहे हैं, मेरे जो जिनसे मैंने लॉ की ए बी सी डी सीखी, हाँ दानिश हसनैन जी, अभी ए डी जे हैं बुलंदशहर, तो उनसे ही मैं 2012 से सर मैंने उनसे क्लैट के लिए, उन्होंने क्लैट के लिए मेरे को पढ़ाया, क्लैट क्लियर हुआ, उसके बाद सिम्बायोसिस क्लियर हुआ, इधर गए। फिर मैंने फोर्थ फिफ्थ ईयर में आके उनसे जुडिशरी कोचिंग ली। फिर जुडिशरी में मेरा जाने का उतना नहीं हुआ, मैं क्या it's it's better to be a good lawyer rather than a bad जज, <laughs> तो मैं क्या वकालत ही ठीक है। फिर उन्होंने एक बुक लिखी और उन्होंने मेरे को काफ़ी प्रेरित किया कि सागर छोटे तेरे को भी लिखनी चाहिए, तेरे में है वो पोटेंशियल, तू कर।
और सर उनसे देख के इतना motivation मेरे को आया कि मैं क्या यार सर ने लिखी है ना, मुझे भी लिखना चाहिए। हाँ, और सर के फिर जो इनपुट्स मिले और सर ने जो बताया कि कैसे कैसे क्या करना है, वो उसने मेरे को बहुत ज़्यादा, उस चीज़ ने मेरे को बहुत ज़्यादा हेल्प की और इस तरह से मैं मोटिवेट होके मैंने लिखा। अभी एक थर्ड बुक भी आ रही है मेरी मोस्ट, हाँ शायद एक महीने के अंदर अंदर आ जाएगी। ये सब कॉमन लॉ एंट्रेंस टेस्ट जो जितना भी है क्लैट, उससे रिलेटेड, या फिर आपके इंडिया में कोई भी लॉ एग्ज़ाम हो, कोई भी लॉ एग्ज़ाम, चाहे वो CLAT, Symbiosis, NLU Delhi, Maharishi M D U university, Delhi university, Kurukshetra, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, चाहे चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ, आपका हर एग्ज़ाम उस बुक को पढ़ के निकल सकता है।
उससे रिलेटेड आप लिखते हैं।
मैंने उसको स्ट्रक्चर्ड इस तरीके से किया है, डिज़ाइन इस तरीके से किया है कि कोई भी आने वाली यंगर लॉयर जनरेशन लॉ से वंचित ना रह जाए किसी भी चीज़ के डिफेक्ट से।
लवली।
क्योंकि जब मैं था, मैंने जब 2014 में सर एडमिशन लिया 2014 में, तब कहाँ यूट्यूब यूट्यूब होते थे, इतना ज़्यादा चलन में नहीं था। वो एक जी बी आता था चार सौ रुपये का एक डोंगल में, इंटरनेट ही बहुत एक्सपेंसिव था।
इंटरनेट ही बहुत एक्सपेंसिव था।
यूट्यूब पे सर्च भी करने लगते थे, क्लैट तो लिखा आता था, oops whatever you are trying to search is not available on this platform. तो हम हम जिस चीज़ से वंचित रहे, मैं नहीं चाहता मेरे आने वाली जनरेशन उन सबसे रहे। इसलिए सर मैंने रिसेंटली एक चैनल भी स्टार्ट किया है, वकालत इनसाइट्स।
वकालत इनसाइट्स,
वकालत इनसाइट्स, जिसमें वकालत की बारीकियों के बारे में मैं बताता हूँ कि सिर्फ यंगर लॉयर जनरेशन ही नहीं, जो कॉमन मैन है, जो अलग अलग फील्ड से हैं या जो भी है, हर बंदे को लॉ के बारे में पता होना चाहिए।
ओके, यस इट्स इम्पोर्टेंट. कई बार जस्ट जानकारी ना होने की वजह से कई बार लोग आपके साथ में गलत व्यवहार कर जाते हैं। मुझे अभी भी याद है कि एक टाइम की बात है कि मैं अहमदाबाद में ही था, रात को कहीं यूं ही निकले थे चाय वाय पीने के लिए, तो गाड़ी एक जगह पे रखी, चाय पी, और एक डेढ़ बजी होगी कोई, तो उतने में एक कोई पुलिस वाले आए और आकर कहते हैं गाड़ी यहाँ पे क्यों है, चाबी दो मुझे। मेरे से चाबी ले ली और फिर बाद में पैसे मांगने लगे, बोले गाड़ी उठाएंगे आपकी, ये करेंगे, जबकि वहाँ कोई नो पार्किंग का बोर्ड नहीं है और भी गाड़ियाँ लगी लगी पड़ी थी। एंड they somehow धमकाने लगे, गाड़ी ले ली, गलत तरीके से बात करने लगे, जिसमें से एक तो ड्राई स्टेट है लेकिन वो खुद पिया हुआ था जबकि, ठीक है, लेकिन फिर भी वो इस तरीके से करके फिर अल्टीमेटली जैसे तैसे करके कुछ रुपए उन्होंने लिए और रुपए लेकर के उस चीज़ को किया। लेकिन अब उस समय अगर कुछ जानकारी होती मुझे, कई कई बार सिंपल ट्रैफिक में पकड़ लेते हैं कई बार कि आपको कई रूल होते हैं कि भाई आप ट्वेंटी फोर आवर्स में बता सकते हो कोई पेपर, ये जानकारी ना होने के कारण बहुत सारे लोगों का नुकसान होता है। तो I think एक आम इंसान को पता होना चाहिए।
बिल्कुल पता होना चाहिए। इसमें यह भी है सर, मेरा जो मेन मोटिव है इसके पीछे, लॉ में एक बात लिखी हुई है कि हर भारतीय नागरिक को कानून के बारे में पता होना चाहिए।
सही बात।
अगर आप किसी भी चीज़ में पकड़े गए तो सर आप कोर्ट में ये नहीं बोल सकते कि सॉरी माय लॉर्ड्स, मुझे नहीं पता था कि ये भी कुछ क्राइम होता है।
<laughs>
हाँ, क्योंकि ignorantia juris non excusat, ignorance of law excuses no one.
Okay,
आप कहीं पे किसी भी चीज़, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में पकड़े जाए, बेशक आप एक कॉमन मैन हैं या आप किसी भी डिफरेंट फील्ड से हो, आप लॉयर नहीं हो, फिर भी आप ये नहीं बोल सकते कि सर मुझे इस कानून के बारे में पता नहीं था।
मैंने हेलमेट लगाना चाहिए, मुझे पता नहीं था।
हाँ, पता नहीं था, अब ठीक है, वो भी एक क्राइम तो है ही।
<laughs> ये कह के, ये कह के नहीं निकल सकते आप।
हाँ करेक्ट।
अभी कल ही न्यूज़ थी, वो एक बंदे को रेप के केस में सात साल की सज़ा करी उसने और उसका अच्छा व्यवहार था तो उसे छोड़ दिया, और उसने फिर अभी एक बच्ची का रेप कर दिया।
और उसने फिर माइनर गर्ल या
चार साल की बच्ची का किया था पहले और अभी एक माइनर का सात साल की बच्ची का कर दिया है।
तो यही तो साइकोपैथ की एक सबसे बेस्ट डेफिनेशन है। ऐसे ही तो होते हैं सर।
तो इस पे आप लोग क्या अपने केसेस में कैसे इन चीज़ों पे डील किया जाता है? जैसे कई मूवीज़ में बताते हैं कि अपने क्लाइंट को प्रूव करने के लिए कि ये स्किज़ोफ्रेनिक है या इसको ये मेंटल डिसऑर्डर है, तो बचाने के लिए कई लोग ये जो पैतरे खेलते हैं, तो वो चीज़ क्या होती है?
देखो उसमें फिर मेंटल डिस्ट्रेस और ये सारे इस तरह के वर्ड यूज़ किए जाते हैं। बट जुडिशरी जो है ना सर, जुडिशरी बहुत स्मार्ट है और जुडिशरी अपने हिसाब से करती है, चाहे इन ऐसे केसेस में all the respect towards judiciary, बहुत अच्छे से और बहुत सोच समझ के वो करती है और पूरा पूरा मेडिकल रिपोर्ट से लेके सारी चीज़ें मंगवाई जाती हैं कि वाकई में ही suffering from some mental disorder और नॉट। तो उस चीज़ में मैं पूरी इज्जत करता हूँ कि वो हर चीज़ को बहुत देख समझ के परख परख के फिर उसके ऊपर कोई भी जजमेंट लेके आते हैं।
राइट। कभी आपके खुद के बाइसेस कभी आते हैं क्लाइंट के साथ में, क्लाइंट सेलेक्ट करते समय कभी ऐसा होता है कि अगर कुछ आइडियोलॉजी मैच ना हो तो क्या आपने ऐसे क्लाइंट्स रिजेक्ट किए, भले ही मोटा पैसा दे रहा था आपको लेकिन आइडियोलॉजी मैच नहीं कर रही थी कहीं, या आपका, क्योंकि प्रोफेशनलिज्म की आपने शुरुआत में बात करी कि आपको प्रोफेशनल होना होता है, लेकिन कुछ केसेस ऐसे सेंसिटिव होते हैं, जैसे सपोज़ कोई रैपिस्ट है और आपको पता चल गया कि ये करके आया है, so would you defend such person?
जिस दिन इस वकालत की दुनिया में मैंने कदम रखा था ना सर, उस दिन एक प्रण मैंने लिया था कि तीन लोगों के केसेस कभी नहीं लूँगा। एक रेपिस्ट, चाहे वो मेरे को कितने भी करोड़ों दे दे, मैं नहीं लूँगा जी। दूसरा डाउरी डेथ, जिसने डाउरी डेथ की हो, जिसने दहेज के लिए, दहेज के नाम पे जला दिया हो, मार दिया हो, करंट लगा दिया हो, ये सब कर दिया हो।
दहेज के नाम पे जला दिया हो या हाँ।
तीसरा एसिड अटैकर। एसिड अटैकर को सर मैं कभी सेव नहीं करूंगा, चाहे वो मेरे को आगे कितना भी कुछ भी करे, कैसे भी कन्विंस करे। एसिड अटैकर का मतलब ये है कि आप एक, एक इतने खूबसूरत इंसान को आप जला रहे हो, आप उसके चेहरे पे डाल रहे हो, आप उसके कहीं पे जो भी है, उसकी वो बंदा जो है वो तो जीते जी मर जाता है, उसको अपनी पूरी लाइफ उस चीज़ के साथ चलानी पड़ती है। तो ये मेरे उसूल है सर, ये मेरा ज़मीर है, इसके खिलाफ तो ना तो मैं जा सकता, ना मेरे को कोई भी चीज़ कंपेल कर सकती कि मैं इसके खिलाफ जाऊँ।
क्या बात है जी। I think that should be there in many people, right? तभी वो एक एथिक मॉरल का, आई थिंक ये अपने आप में ही एक, अ, बहुत बड़ा प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म हो सकता है कि एक और फियर का कारण बन सकता है उन लोगों में कि nobody is going to come and defend me, right?
Correct, right, जी।
सो यहाँ पे आपने अभी डाउरी की बात की, तो आप जैसे जो डोमेस्टिक वायलेंस होती है या जो फैमिली क्राइम होता है, कई बार हम एक मैरिटल रेप की बात सुनते हैं, कई बार अफेयर्स की बात सुनते हैं, तो इस पे थोड़ा सा और कुछ नॉलेज आप दे सकें तो क्या राइट्स होते हैं, क्या राइट्स नहीं होते हैं, कैसे आवाज़ उठाई जा सकती है, स्पेशली जो फैमिली क्राइम चलता है।
ये सर तो आ, ये जो आपने अभी अभी तीन चार चीज़ें बोली, ये आज के दिन एक पूरा एक कंप्लीट पैकेज बन के आता है।
ओके,
अगर कोई हस्बैंड वाइफ सेपरेट हो रहे हैं तो मोस्टली केसेस में मैंने देखा है कि वाइफ डोमेस्टिक वायलेंस भी लगाएगी, डाउरी का केस भी लगाएगी, और सिर्फ हस्बैंड पे नहीं, पूरी की पूरी फैमिली पे।
अच्छा,
बूढ़े बूढ़े लोग सर मैंने अंदर ज-, जाते देखे हैं, बूढ़े बूढ़े लोग मैंने पूरा पूरा दिन कोर्ट में थाने कचहरियों के चक्कर काटते देखे, जस्ट फॉर नो रीज़न। मैं अगर आपको एक, अ, केस था, उस टाइम मैं प्रैक्टिस में नहीं था, उस टाइम मैं इंटर्न था जब का वो केस है। और जो, बे-, याद इसलिए है क्योंकि वो जो, अ, दोस्त है वो दोस्त ही है अब। एक लड़की की शादी हुई उसके बड़े भाई से, मेरे दोस्त के बड़े भाई से। अब हम, हम सेम ऑफिस में थे एज एन इंटर्न, ये बात है वे बैक। तो उसने बताया, बोला यार भाभी आई और शादी हुई थी बड़े भाई की, और आते ही उन्होंने विद इन फोर मंथ्स उन्होंने थ्री फॉरेन ट्रिप्स किए। बोली मुझे तो दुबई जाना है, मुझे सिंगापुर जाना है, स्विट्ज़रलैंड जाना है, ठीक है कोई नहीं। बोला आते यार डाउरी डाउरी का उन्होंने चार्जेस लगा दिए, और मेरे उसने मेरे दोस्त तक क्या लगा दिया। बोला भाई मैं तो पूना पढ़ता था, मैंने तो आज तक मेरी तो भाभी से बात ही एक दो बार हुई होगी, वो भी भाई से कॉल किया था, भाई ने हेलो हाय भाभी हुई होगी। बोला मैं कहाँ से डाउरी मांग लूँगा यार, वो मतलब इंडिया ही नहीं रही, इंडिया आते ही उसने उसके ऊपर चार्जेस लगा दिए। और डाउरी के चार्जेस सिर्फ उस, उस पर नहीं, उसके, अ, मम्मी पापा और बहन तक, और बहन के हस्बैंड, मतलब उस लड़के के जीजू तक पे वो चार्जेस लग गए।
हो हो हो,
वो बोला भाई मैं तो, मैं तो शादी में भी ऐसे आया था, बस मेरा तो कुछ पता ही नहीं था, मैं, मैं कहाँ से डाउरी मांगूँगा। लेकिन इस चीज़ में सर एक चीज़ आज के दिन बड़ी अच्छी है, जजेस काफ़ी लीनियंट होने लग रहे हैं इस चीज़ पे। आज के दिन रगड़ा सिर्फ हस्बैंड को लगता है <laughs> वो जो और फैमिलीज होती है और जो और फैमिली मेम्बर्स होते हैं वो बच जाते हैं।
अच्छा,
अ, इसमें all, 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 uh, hats off towards judiciary कि वो इतने समझती है कि हाँ, और अगर उनको एविडेंट लगता है तो वो लपेटते हैं सबको, अदरवाइज तो they are very lenient nowadays.
तो ये सब है। रही आपकी, आपने जो क्वेश्चन कहा कि मैरिटल रेप के बारे में, उसके बारे में सर अभी तक लॉ पास हुआ नहीं है, ऐसा कोई लॉ नहीं है।
ऐसा कोई लॉ नहीं है जिसमें हस्बैंड को कुछ हो सके।
बहुत बार बहुत बार पार्लियामेंट में उठा है, लेकिन अभी तक पास नहीं किया गया है। मेरे हिसाब से पास होना चाहिए।
ओके।
हाँ, देखिए मैं जो बताऊंगा सर काफ़ी कंट्रोवर्शियल हो सकता है फिर, but again these are my personal views and personal discretion.
जी बिल्कुल बिल्कुल।
मैरिटल रेप को लीगलाइज कर देना चाहिए मेरे हिसाब से, लेकिन बशर्ते उसमें काफ़ी सारे लूपहोल्स हैं उन पे काम करके। देखिए, एक हस्बैंड और वाइफ हैं, they are living a very happy married life together. एक मैं आपके सामने एग्जाम्पल क्रिएट कर रहा हूँ, एक सिचुएशन क्रिएट कर रहा हूँ। हस्बैंड वाइफ रात को आए, they had a wonderful time with wine and all, and they had slept. And next fine next Monday next morning when they woke up, the the wife एक मैसेज देखती है हस्बैंड के उस पर, गुड मॉर्निंग हनी बेबा एंड इस टाइप से करके कुछ भी, और वो फ्यूरियस हो जाती है और वो सीधा हॉस्पिटल जाती है, मेडिकल कराती है और उसके ऊपर रेप का फॉल्स रेप का एलिगेशन लगा देती है, मैरिटल रेप का। एक रात पहले हुआ जो था दैट वाज कंसेंशुअल, लेकिन अगले दिन उसकी स्थिति क्या बदल गई कि that is a marital rape.
Right.
How will you deal with these kinds of cases? और सबसे बड़ी बात, ऐसा होगा मिसयूज ऑफ पावर है ही सर, और जहां तक आप ये लॉ पहुंचाना चाहते हो वहां तक वो पहुंचेगा नहीं।
मिसयूज ऑफ पावर होगा फिर तो।
कहाँ होता है सब कुछ ऐसा, आप बताइए सर, ऐसा सारी चीज़ें कहाँ होती है? इतना लैक ऑफ अवेयरनेस कहाँ है? रूरल एरियाज में, अर्बन एरिया, रूरल एरियाज तक ये लॉ पहुंचेगा नहीं, क्योंकि गांव की लेडीज़ जो होती हैं वो इतनी अवेयर नहीं होती है। सर मैं खुद गांव से आता हूँ, रोहतक के मायना गांव से सर, मैं खुद गांव से आता हूँ।
वो तो कोई चांस ही नहीं हो।
हमारे गांव में और आसपास के गांव में कोर्ट बोलते हैं, कोर्ट, उनको उनको कोर्ट भी नहीं बोलना आता।
सेम, मैं खुद भी रीछ मालिया गांव से आता हूँ।
अरे कोर्ट कौन जाएगा, कोर्ट कचहरियों के चक्कर कौन काटेगा?
हाँ, करेक्ट,
उस लेडी को जिसको एक्चुअल में नीड है, जिसका हस्बैंड रात को दारू पी के आ रहा है और उसके ऊपर अत्याचार कर रहा है और वो बेचारी सारा अत्याचार सहन कर रही है, जिसको उस लॉ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, उस तक वो पहुंचेगा नहीं।
कोई चांस ही नहीं है।
पहुंचेगा किस तक? जो महानगरों में, मेट्रो सिटीज़ में जो वेल एजुकेटेड हैं, जो उसका मिसयूज़ कर सकते हैं।
बहुत ज़्यादा मिसयूज हो सकता है।
तो मेरे हिसाब से इस चीज़ को आपको सबसे पहले एक बेलेबल ऑफेंस बना देना चाहिए कि अगर आपके पास ऐसी कुछ आती है तो तुरंत पुलिस बेल मिल जाएगा, जिसमें सब इंस्पेक्टर लेवल के आदमी का, सब इंस्पेक्टर के लेवल के आदमी जो है उसमें इन्वेस्टिगेट करेंगे, या एस एच ओ या इंस्पेक्टर लेवल के आदमी उस पर इन्वेस्टिगेट करें। दूसरा, उसको कंपाउंडेबल ऑफेंस बनाए कि एक बार चलो ठीक है गलती हो गई या झगड़ा हो गया हस्बैंड वाइफ में, एक बार एमिकेबली अगर वो किसी सॉल्यूशन पे उतरते हैं या कुछ उस पर आते हैं किसी या एक काउंसलर अपॉइंट कीजिए आप कि यार देखो इस चीज़,
क्या कोई काउंसलर दे सकते हैं उन्हें कि कि कोई लीगल काउंसलिंग दी जाए ऐसे केसेस में, पनिशमेंट के बजाय कोई लीगल काउंसलिंग दी जाए, ऐसा कुछ?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, and it should be triable by the session जज।
ओके।
मेरा ये ऐसा मानना है। और भी सर अब इस पर देखो, मैं तो एक छोटा सा नुमाइंदा हूँ।
हाँ।
अब अपने हमारे all respect towards M Ps, M L As and everyone जो वहाँ पे लॉज पास करते हैं, एम पीज़ एंड ऑल, लोकसभा राज्यसभा में जो जाएगा पूरा हमारे प्रेसिडेंट साहब की असेंट से पूरा होगा, उससे बेस्ट वो हमारे लिए जो भी लेंगे सब बेस्ट डिसीजन लेंगे। बट हाँ, हम तो क्या है ना, वो थोड़ा आहुति तो डाल ही सकते कि हमारे व्यूज़ अगर उस पर लिए जाए तो।
<laughs> सही है, बहुत सारे लोगों के, क्योंकि आप भी एक सिटीजन तो है ही, ठीक है, तो definitely you can also give your point as well.
ये तो बहुत, हाँ बिल्कुल बिल्कुल हमारा Ji
Lovely. Productivity के लिए क्या कुछ फॉलो करते हैं दैट दिन भर प्रोडक्टिव रह सकें, उसके लिए are you following something?
not following as such but productivity sir बताऊँ क्या, जब आप प्रोफेशन में होते हो ना और जब आपका पूरा दिन कोर्ट कचहरियों में निकलता है और आपका पूरा दिन इन सबसे घिरा, घिरा रहता है, तो ये सारी बातें ना बड़ी, ये सुनने में बहुत अच्छी लगती है। आप बोल रहे हो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि यार मुझे ऐसा खर्च करना चाहिए और सब, हाँ। लेकिन जब आपकी हेक्टिक लाइफ इतनी लाइफ इतनी हेक्टिक हो जाती है ना, तो इन सब चीज़ों का टाइम नहीं मिल पाता, काम इतना ज़्यादा हाँ, ऑप्शन ही नहीं है प्रोडक्टिविटी के लिए।
मतलब एक काम ही इतना ज़्यादा है कि ऑप्शन ही नहीं है प्रोडक्टिविटी के अलावा कि दिन भर।
फिर वही बात है अपना, ठीक है थोड़ा बहुत फ्री टाइम में नेटफ्लिक्स और अमेजोन और ये सब इंस्टा वगैरह यूज़ कर लिया और ये सब कर लिया, वहाँ तक सीमित है। बट एज सच बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी तो नहीं हो पाता है ना। अब ऐसा तो है नहीं। हाँ, लॉकडाउन में मुझे टाइम मिला तो I was like कि मैं थोड़ा खुद को जानूँ पहचानूँ मैं क्या कर सकता हूँ, तो मैं शायरी लिखता हूँ सर। मैं I am शायरी में मैं थोड़ा ठीक ठाक हूँ। और फिर मैंने स्केच,
अच्छा, तो फिर कुछ हो जाए, एक दो शायरी तो फिर सुना दो,
हाँ सर वो अब इम्प्रॉम्प्टू तो ऐसे कैसे, लेकिन हाँ आपसे मिलने की चाहत थी कभी से और आपसे मिलना भी चाहता था, तो हालांकि थोड़ा कॉन्टेक्स्ट इसका अलग हो जाएगा बट अभी वही माइंड में आ रहा तो बोल देता हूँ।
सुना दीजिए।
जिस जिसको तुमने चाहा मैंने चूमी उसकी आंखें, जिस जिसको तुमने चाहा मैंने चूमी उसकी आंखें, आज तुम्हारा दीदार हुआ है कैसे चूमूं अपनी आंखें।
क्या बात है जी, ये
क्योंकि सर आपको हमने बहुत पहले से आपको फॉलो करता हूँ, देखा है, और आज आपके समक्ष बैठा हूँ, तो मैं अपने आप को बहुत लकी समझ रहा हूँ कि हाँ आपने मेरे को मौका दिया यहाँ पे आने का।
क्या बात है। Thank you, thank you so much for that, thank you. And I am sure audience को भी बड़ा सही आज नॉलेज मिल रही है लॉ के बारे में, जो कि एक बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे जीवन का। अभी आपने सोशल मीडिया का जिक्र किया, सो सोशल मीडिया से रिलेटेड कोई केसेस आते हैं आजकल? मैंने कई बार देखा कि कोई फेक आईडी बना करके, या आजकल ये इतनी सारी एप्लीकेशन डेटिंग ऐप्स होती हैं टिंडर और इन पे कोई फेक प्रोफाइल मिला के मिल लेते हैं और मिल करके कोई क्राइम करके चल जाते हैं। तो सोशल मीडिया रिलेटेड कोई एक्सपीरियंसेस आपके रहे हो तो, और क्या वार्निंग्स हैं और क्या प्रिकॉशंस हैं जो ले सकते हैं, स्पेशली ये जो सोशल मीडिया बेस्ड जो क्राइम होते हैं?
देखिए सर, जैसे आजकल जैसा आपने ऐप्स का जिक्र किया, आजकल बहुत सारे ऐप्स चल रहे हैं, टिंडर, बम्बल, ट्रूली मैडली और आप ये और भी हिंज वगैरह, और आप don't don't से कि आपको इतने सारे कैसे पता?
मैं वही वही
हाँ वही, नहीं नहीं है ना, वो अलग बात है। मैंने आईफिल टावर तो नहीं देखा, इसका मतलब ये थोड़ा है ना कि पेरिस में आईफिल टावर नहीं है, मैंने नहीं देखा, वो अलग बात है, लेकिन इतने सारे ऐप्स वगैरह चल रहे हैं <laughs> ठीक है।
इतने तो हमें नहीं पता थे।
इतने आपको भी नहीं बताते, मुझे तो दो चार और पता है। अब वो आप सोचोगे कि यार ये पक्का है।
देख लेना भाई।
हाँ नहीं नहीं, नॉलेज नॉलेज मैंने बताया, नॉलेज हर हर चीज़ की होनी चाहिए। तो इन ऐप्स के थ्रू आजकल बेसिकली दिल्ली, गुड़गांव और अपने दिल्ली एनसीआर में और ये चीज़ देखी गई है कि एक प्रॉपर बिजनेस चल रहा है।
हम्म।
लड़का लड़की मिलते हैं ऐप्स के through, they go on dates and उन डेट के बाद जनरली दे आर लाइक कि okay you want to like your place और माई प्लेस, इस टाइप से जो भी है, they they manage to get into each other's place जो भी है। तभी क्या होता है, आप बहुत केसेस में ऐसा देखने को मिला है जो प्रॉपर एक बिजनेस चल रहा है कि लड़की जो है फॉल्स रेप एलिगेशंस लगाती है लड़के पे। गुड़गांव में एक जगह है डीएलएफ फेज थ्री, वहाँ के एक बार एक थानेदार साहब हैं, उनसे मैं बात कर रहा था, वो बता रहे थे कि भाई डेली की तीन या चार फेक रेप फॉल्स एलिगेशंस को कॉल्स आती आती हैं।
ओहो।
मैं भाई साहब क्या बात कर रहे हो? बोला भाई यही तो चल रहा है, लड़का लड़की मिलते हैं, लड़की जाती है मेरे साथ ये कर रहा था वो कर रहा था, अल्लाह निकाल एक लाख दो लाख, नहीं दे रहा तो चल।
ओहो।
दुनिया लिव इन में रह रही है आज के दिन। लिव इन का एक कॉन्सेप्ट ऐसा चला है जिसमें बहुत सारे लोग ऐसे जो लिव इन में रहते हैं, जिसमें मैं ये मानता हूँ कि ठीक है गलत कुछ नहीं, अगला इफ बहुत if two people, हाँ दोनों ही चॉइस की बात है, if two people जी
चॉइस, दोनों की चॉइस है, बट इस पे मेरा एक टेक ऐसा रहता है कि माँ बाप को बिना बताए मत रहो, कोई किसी को पता होना चाहिए कि आप रह रहे हो। अभी रिसेंटली लिव इन में इतने सारे बैक टू बैक केसेस हुए, जो श्रद्धा वॉलकर वाला जो केस हुआ था वो जो कितना पैंतीस टुकड़ों में किया था, मैंने काफ़ी फॉलो किया उस केस को, तो it was so horrible.
बिल्कुल, ओ my God sir that was horrible.
So yes, you were saying about live in.
तो हाँ इसमें क्या होता है कि आपको सबसे पहली बात जैसा आपने कहा किसी को बता के रहो, दूसरी बात हमेशा एक बैकअप लेके चलो। ठीक है, दो बंदे एक दूसरे से प्यार करते हैं, आपस में रहना चाहते हैं, कोई गलत नहीं उसमें, we are new world. But वही बात है कि मॉडर्नाइजेशन कई बार खतरनाक भी होती है।
Right.
अब क्या मालूम वही मैरिटल रेप जैसा जो केस था, both of are living a happy life together in in a live in, and एक दिन लड़ाई होती है और उसने फॉल्स एलिगेशंस लगा दिए सपोज लड़की ने, या लड़के भी कई बार कुछ बहुत सारे लेवल के क्राइम कर बैठते हैं जैसे आपने जिक्र किया अभी। तो ऐसे केसेस में आपके पास एक बैकअप ज़रूर होना चाहिए, अपना व्हाट्सएप बैकअप रखो या किसी भी चीज़ का रखो कल तक, ताकि कल को आप जुडिशरी के बेंच के सामने जाके बता सको कि sir there was, it was all consensual, या फिर sir she if she was living with me we are proper, we are dating each each other. ऐसा नहीं था कि मैं किसी को बाहर से पकड़ के लेके आया था, सर पाँच सात महीने से रह रहे थे एक साथ में। तो आपके पास हर चीज़ का एक बैकअप होना चाहिए जिससे आपका,
एविडेंस बचा, एविडेंस प्रिकॉशंस लेकर के चले।
जी बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी होता है इस चीज़ में।
और कैसे क्राइम आप लोगों ने देखे हैं जो सोशल मीडिया बेस्ड आते हों केस, बिल्कुल वियर्ड हों, जो जो ऑडियंस के लिए जानना ज़रूरी है?
अभी रिसेंटली जैसे एक केस था जिसमें जो नाइजीरियन कम्युनिटी से लोग बिलोंग करते हैं और जो इंडिया में रह रहे हैं, वो स्पेशली इन तरह के केसेस में पाए गए। एक बंदा है, अपने सामने चार लैपटॉप लेके बैठा है और उस चार लैपटॉप से डिफरेंट डिफरेंट इंस्टा की अपने अकाउंट्स बनाए हुए हैं, फेक अकाउंट्स, और इंस्टा पे अपने आप को ये दिखाता है, ये दर्शाता है कि वो एक UK based, London based doctor है और बिल्कुल बड़ा स्मार्ट सा और इस टाइप से आपकी तरह बिल्कुल ऐसे दिखाता है, एक यूके बेस्ड डॉक्टर है और he is earning that much that much and पूरा उसका जो प्रोफाइल है वो आपको किसी एंगल से फेक नहीं लगेगा।
ओके।
और वो ऐसा करके मल्टीपल लड़कियों से बात कर रहा है और 20-25 दिन 30 दिन जितना भी उनका एक टाइम पीरियड होता है वो लड़की को अपने जाल में फंसाता है, प्यार के जाल में फंसाता है। फिर उससे वो क्या करता है, उसको एक दिन बोलता है कि बेबी मैंने तुम्हारे लिए ना कुछ गिफ्ट्स मंगवाए हैं, गिफ्ट्स भिजवाए हैं मैंने लंदन से और आप उसको कलेक्ट कर लेना। जैसे ही वो पार्सल आता है तो एक कोरियर कंपनी से कॉल आएगा लड़की को कि हाँ जी आपका लंदन से एक पार्सल आया। बोली वो खुश, इसमें ट्वेंटी थाउजेंड पाउंड्स हैं और वन के जी गोल्ड है। अब लड़की तो एकदम से फ्लैट, अरे she was like baby oh my god you are that much <laughs> ठीक है, ऐसा होता है। अब वो क्या कहेंगी वो, लेकिन वो कोरियर सर्विसेज वाले जो हैं इसमें वो फिर कस्टम्स बन के बात करेंगे या ये हमने कोरियर सर्विसेज है और हमने आपको आपको ये रोक लिया है, आपको फिर वो आपको है ना टू इवेड टैक्स वो ये कहेंगे कि आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे। इस तरह से बात करके वो पूरा उसको बहलाते फुसलाते हैं, आप फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पे कर दो और हम आपको कोरियर आपके घर तक पहुंचा देंगे, ये हमारा कुछ टैक्स का और ये सब का फंडा है और ये सब करके उसको वो करते हैं कन्विंस। वो हो भी जाती है, वो फिफ्टी थाउजेंड भेज भी देती है। वो कहते हैं मैम ट्रांजेक्शन फेल्ड, अब आप एक बार है ना दोबारा से वो कर दीजिए। अरे यार मैं ऐसे कैसे कर दूँ दोबारा। फिर वो यूके बेस्ड डॉक्टर कॉल करता है उसको, यार बेबी मेरा वो डॉक्टर का लाइसेंस इससे अटैच होता है, हमारा वो छः महीने का स्टॉप लग जाएगा इस पर, ये हो जाएगा। कोई पायलट है तो बोलता है मेरा पायलट का लाइसेंस अटैच है इसके साथ, ये हो जाएगा क्योंकि इंटरनेशनल बाउंड्रीज के क्रॉस करके गया है गिफ्ट इस टाइप से करके। वो पचास हज़ार फिर से भेज देती है, एक लाख गई, उनके अकाउंट का एक्सेस आ गया। कई बार तो उससे भी कट डाउन कर लेते हैं वो। या फिर आपको ऐसे ऐसे करके जब तक वो उसको नहीं लगता है कि शी इज़ बीइंग एल्योर्ड, तब तक वो बेचारी पैसे देती रहती है। तो इस तरह का भी क्राइम आज के दिन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और स्पेशली नाइजीरियन कम्युनिटी के जो लोग हैं वो इसमें ज़्यादा पाए गए हैं।
ओके।
जो साइबर फ्रॉड्स है ना, इनके भी एक स्टैंडर्ड सेटमार्क और एक बेंच है।
ओके।
ये काम जो मेवात साइड होता है या फिर आपने जो नेटफ्लिक्स पे सीरीज देखी है जामतारा साइड, वो ये नहीं करते, वो अलग तरह का करते हैं।
Jamtara.
वो आपके साथ ऑनलाइन फ्रॉड्स करेंगे, वो आपके साथ एटीएम फ्रॉड्स करेंगे, क्रेडिट कार्ड फ्रॉड्स करेंगे। नाइजीरियन कम्युनिटी के जो लोग हैं जो ज़्यादातर इन सब मामलों में पाए जाते हैं वो ऐसे नहीं करेंगे।
वो दूसरे लेवल के करेंगे। अब वहाँ पे चलता है पहचान कौन मेवात का, आपको एक कॉल आएगा, उसको बोला ही जाता है पहचान कौन फ्रॉड।
अच्छा।
हाँ, आपको फ़ोन आएगा, अरे राठौर साहब क्या हाल है? बोला भाई बढ़िया, और सुना क्या कर रहा है भाई कौन? अरे भूल गया यार, अपन मिले थे यार उधर उधर। अब आपको लगे यार अहमदाबाद में, हाँ मिले भी होंगे कभी, हाँ भाई बता यार, भाई बहुत मुसीबत में हूँ भाई, पचास हज़ार रुपये दे दे यार, पाँच दिन में लौटा दूंगा, आ, मेरी सैलरी नहीं है, पेमेंट रुकी है, कुछ भी कहेगा आपको। भाई यार याद नहीं आ रहा कौन, अबे साले चल बहुत हो गया अभी तेरा नाटक है ना, पहचान में भी नहीं आ रहा क्या तेरे को, वो अपन मिले थे वहाँ पे, क्या यार राठौर साहब क्या कर रहे हो, ऐसे बोलेगा आपको। अब आपको कभी कभी लगेगा यार सही है, जेन्युइन बंदा भी हो सकता है। अब आपको नाम ले दिया उसने कुछ भी, suppose X Y Z, Akash, Pradeep, कुछ भी नाम ले दिया, आपको लगेगा हाँ यार एक होता तो था, अब वही तो नहीं है, अब उसकी आवाज़ बदल गई हो।
<laughs> और कोई शर्म के मारे फिर हाँ में हाँ भी मिला दे कि हाँ यही होगा।
एंड कई बार लोग ऐसे करके दे भी देते हैं शर्म के मारे, हाँ चल पचास हज़ार अगर बड़ी अमाउंट है वो पाँच सात दस हज़ार मांग लेंगे, इतना भी तो मांग सकते हैं ना, वो डिपेंड करता है वो बंदा टू बंदा, वो बहुत तेज़ है सर इन सब चीज़ों में। तो वैसा जो क्राइम है वो मेवात साइड के लोग करते हैं, वो कभी भी जामतारा या वो अदर साइड के लोग नहीं करेंगे। और आजकल इतने ज़्यादा तेज़ हो गए हैं ये, पहले कैश और इन सब में डील करते थे, आज के दिन तो फ्रॉड किया क्रिप्टो करेंसी में सीधा पैसा ऊपर। और इसमें फंसता कौन है? इसमें फंसता है सर हमारा यंग जनरेशन। यंग जनरेशन क्यों फंसता है? क्योंकि वो बेरोज़गार है। अब बेरोज़गारी देखो, भूखा मरता आदमी क्राइम करता है, कहते हैं ना वो एक कहावत है ना, आदमी भूखा मरता जेब ही काटेगा, तो आदमी भूखा मरता कुछ ना कुछ तो क्राइम करेगा ही। आपने जैसे वर्क फ्रॉम होम सुना होगा, वर्क फ्रॉम होम आज के दिन एक इतने तगड़े लेवल का एक जॉब स्कैम चल रहा है, जिसमें बच्चों के साथ, बच्चे तो बच्चे फंसते ही फंसते हैं, सबसे उनसे भी ज़्यादा हाउसवाइफ्स फंस रही हैं उनमें, जो होम मेकर्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा फंस रही हैं उसमें। अब वो आपको क्या कहेंगे, घर बैठे तीस हज़ार रुपये कमाएं। अब आप देखोगे यार ये क्या है, आपको एक टास्क देंगे कि यार ये मेरा है ना इंस्टाग्राम पेज है, आपको इसमें दिन में सौ लाइक्स और बीस कमेंट करने हैं और आपको हम दिन का एक हज़ार रुपया भेज देंगे। अब आप सोचोगे यार लाइक he तो करना है, वैसे भी घर पे बैठे बैठे बर्तन धोती हूँ या ये करती हूँ या इधर उधर का टाइम निकाल के करूँगी, या बच्चे जो होते हैं वो भी सोचते हैं कि यार जैसे भी काम करके कर लेंगे। अब वो ऐसा करते हैं, अब वो पहली बार में आपको पैसा भेज भी देंगे, आपको दूसरी बार भी भेज देंगे, फिर वो आपको एक टेलीग्राम चैनल पे ऐड करेंगे अपने। वो टेलीग्राम चैनल पे जब ऐड करेंगे तो उसमें दस, आठ से दस लोग होंगे, जिसमें विक्टिम सिर्फ आप होगे, बाकी सारे फ्रॉडस्टर्स होंगे। और वो आपको और टास्क दे के eight thousand received, ten thousand received, वो एक अमाउंट जो है वो उन आठ दस लोगों के बीच में घूमती रहेगी और आपको ये लगेगा कि ये ओ एक्चुअल, हाँ, people are actually receiving the money, और आप उस केस में फंस जाओगे कि आपको लगेगा कि ओ सबको पैसा आने लग रहा है।
सबको आ रहा है।
फिर वो आपको एक दिन पैसा नहीं भेजेंगे, आप कहोगे यार ये ऐसे कैसे, बोला सर आप है ना हमारे एक्सक्लूसिव मेंबर बन जाओ और आप हमें फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ दे दो और आप हमारे एक्सक्लूसिव मेंबर बन जाओ, फिर हम आपका पैकेज और इंक्रीज़ कर देंगे। अब आपको इतना पैसा मिलता था, अब डबल मिलेगा, आप फिफ्टी थाउजेंड दे दोगे। उसके बाद अगर आपको वो फिर से ऐसे कन्विंस करेंगे, अगर जिस दिन आपको ये लगेगा कि I am being allured और मैं फंस गया हूँ, जब वो पकड़े गए तो पकड़े गए, अदरवाइज ऐसे ही चलता रहता है। यही साइबर फ्रॉड है।
Oh. So before we move to the rapid fire, चार पांच ऐसी क्या बातें हैं जो दर्शकों को याद रखनी चाहिए या कोशिश रहना चाहिए किसी भी ऐसे साइबर फ्रॉड से या ऑनलाइन फ्रॉड से बचने के लिए?
डेटिंग ऐप्स की अगर मैं बात करूं तो लोगों को पहचानना सीखें, जिससे भी आप मिलने जा रहे हो, जैसा भी हो, ठीक है, हमारा यूथ यंग है, यंग ब्लड है, बहुत सारी जगहों पे कहीं ऐसे ना फंस जाएं जहाँ से निकलना बहुत मुश्किल हो जाए, राइट।
राइट। समय ले आने अपना पूरा, ऐसा जल्दबाजी में कुछ ना करें।
समय लें, हाँ जी, और अपने फ़ोन को लेके बहुत कॉशियस रहें।
ओके।
गलती से भी कुछ सोशल मीडिया पे ऐसी चीज़ें पोस्ट करना जो कि आपत्तिजनक हैं या कैसा भी है, या जिसका जो जिसके रिपरकशंस बहुत आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, वैसी चीज़ों से बच के रहें। अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स का पासवर्ड चेंज करते रहें हर तीन महीने में, हर चार महीने में, अपने बैंक अकाउंट्स का पासवर्ड चेंज करते रहें। और किसी भी तरह का आपके पास कोई कॉल आए तो हमेशा उसको क्रॉस कंफर्म कीजिए, जैसा कि मैंने अभी पहचान कौन वाला बताया।
यस।
कभी भी आप किसी भी टोल फ्री नंबर पे फ़ोन कर रहे हैं तो भी very you should be very cautious. आजकल टोल फ्री नंबर पे भी वो नंबर चेंज करके रखते हैं, one eight zero zero, one eight zero one, one eight zero two, आप उसमें से एक कोई सिंगल डिजिट चेंज कर देंगे। अब आपको क्या पता, आपको क्या पता कि जेके सीमेंट्स का कौन सा नंबर है, राइट। आपको क्या पता मर्सिडीज़ का कौन सा नंबर है, आपको लेनी है मर्सिडीज़ बेंज, आप वहाँ पे फ़ोन कर रहे हो कि हाँ अपॉइंटमेंट लिख लो मैं कब आऊँ, और वो नंबर का <laughs> नंबर बैठा हुआ साइबर फ्रॉड का, आप लेने जाओगे मर्सिडीज़, लेगा कोई और, है ना।
<laughs> सही बात है।
तो ऐसे ऐसे चीज़ों से बहुत जाग
और आई थिंक पढ़ें भी लोग इसके बारे में, लोग थोड़ा और जानकारी रहें, अवेयर रहें,
हाँ इसके हाँ बहुत सारे एआई से रिलेटेड और इतने सारे आ रहे हैं, आप इन सब के बारे में जानें, आप वकालत इनसाइट्स मेरे चैनल को देखें, उससे भी आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, राइट।
ज़रूर देखें।
और इस टाइप से करके, क्योंकि सर एक ही चीज़ है, आपकी जागरूकता ही आपका बचाव है, Right.
सही बात है। Thank you, thank you so much इतना डीप इंसाइट्स देने के लिए, काफ़ी इंट्रिगिंग और इंटरेस्टिंग रहा। But now we will move to the rapid fire. अब थोड़ा फास्ट फायर होगा। So now we are going to do rapid fire with Sagar ji. Advocate in court room या author behind the desk?
Advocate in court room,
Good. Cyber crime cases solve करना या मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स?
दोनों।
<laughs> जस्टिस डिलीवर करना या लीगल विक्ट्री हासिल करना?
Legal victory.
हाँ yes.
I told you ना, it's better to be a good lawyer rather than a bad जज।
एम्पैथी इन कोर्ट रूम या strictly professional?
Strictly professional.
Case defend करना आर्ट है या science?
It's an art.
Court room dramas या डिटेक्टिव थ्रिलर्स, क्या देखना पसंद करते हैं?
डिटेक्टिव थ्रिलर्स, क्योंकि कोर्टरूम ड्रामा में जैसा तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख, वो ऐसा कुछ नहीं होता, तो उसका देखने का कुछ फ़ायदा नहीं है।
<laughs> कोई नहीं होता। सबसे पसंदीदा law movie?
I prefer Suits, लेकिन अगर आप बॉलीवुड की बात करेंगे तो Jolly L L B is good, it's funny.
Jolly Railway is good.
हाँ, सूट्स वाकई में।
Suits भी बड़ा शानदार है। केस के लिए इंस्पिरेशन मिली कभी अनएक्सपेक्टेड जगह से?
देखिए, आदमी हर केस से सीखता है। मेरे दादाजी एक बात कहते थे कि बेटा, आज हरियाणवी में बोलूँगा because I belong from Haryana only, he used to say कि बेटा आदमी मर न मर जाए पर सीखता ही रह जाए। तो सर मैं तो हर केस से सीखता हूँ, चाहे छोटा हो बड़ा हो।
लवली। कौन सी मूवी का के लॉयर का लीड रोल आप करना चाहोगे?
अपनी मूवी बनाना चाहता हूँ जिसमें Sagar Panghal would be the lead role.
अगर एक दिन के लिए जज बनते तो कौन सा लॉ बदलना चाहेंगे?
डोमेस्टिक वायलेंस में जो पूरी पूरी फैमिली की बाट लग जाती है उसको चेंज करना चाहूँगा कि सिर्फ हस्बैंड की बाट लगाओ।
अच्छा। <laughs> नहीं, कई बार वाइफ की भी लगानी पड़ सकती है क्योंकि हस्बैंड भी डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार होते हैं कभी कभी। <laughs>
<laughs> वो तो वैसे ऑल द टाइम वही होता है, बट ठीक है।
जॉनी डेप के केस में, जॉनी डेप वाले केस में यही तो केस चल रहा था।
हाँ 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 हाँ, यही चल रहा था उसमें, ठीक है।
इतिहास से एक केस जो आपके हिस्से में आना चाहिए था।
K M Nanavati versus Union of India 1957,
क्या बात है। ट्रेडिशनल बुक्स या ई बुक्स?
ट्रेडिशनल बुक्स।
सिम्बायोसिस की मेमोरीज, पढ़ाई की रातें या कॉलेज फेस्ट?
कॉलेज फेस्ट पूरा सिम्बायोसिस की पूरा यादें याद है सर उसकी, तो उसका तो क्या होता है।
लंबी कोर्ट के एक दिन के बाद रिलैक्स करने का बेस्ट तरीका?
रिजॉर्ट बुक करो और पूरा दिन चिल करो, रेस्ट करो, सबसे बेस्ट है।
दिन में लीगल ईगल या रात को पार्टी एनिमल?
दिन में legal legal।
Judicial service examination crack करने का मंत्र?
पेशेंस रखो और अपने आप पे बिलीव इन योरसेल्फ। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन उसके घर में देर है, सब, अंधेर नहीं है, होगा ज़रूर, लेकिन आपकी परसिस्टेंस और कंसिस्टेंसी माँगता है जुडिशरी।
लवली। डिनर के लिए आप एक हिस्टोरिकल फिगर को इनवाइट करेंगे तो कौन होगा?
सूरजमल जाट सर अपने आप में राजा हुए हैं और हमारे तो उसको पूरा उन्होंने लिफ्ट अप किया है और हमारे तो वो रहे हैं प्रेरणा स्रोत।
क्यों? आपकी लाइफ में से कौन सी आइडेंटिटी सुपर हीरो है? एडवोकेट, ऑथर, एजुकेटर या पॉलिटिकल एडवाइजर?
सारी।
Who inspires you?
My dad.
Life का एक मंत्र जो आप हमेशा ध्यान में रखते हैं।
कर्म करते जाओ, सफलता ज़रूर मिलेगी।
क्या बात है जी, क्या बात है।
हिम्मत मर्दा मर्दे खुदा।
और एक कोई शायरी हो जाए फिर एंड में जाने से पहले।
जब एक शायरी मैंने जब लिखी थी, जब मैंने गाड़ी ली थी अपनी खुद की, अपने उससे, तो जब मैंने लिखी थी खुदा पे छोड़ा दुआओं से घर नहीं बांधा, खुदा पे छोड़ा दुआओं से घर नहीं बांधा, सफ़र पे निकले तो रखते सफ़र नहीं बांधा, कमाया जैसे उसी शान से उड़ाया, क्योंकि हमने नोट पर कभी रबर लगा के नहीं रखा।
अरे वाह, क्या बात है।
<laughs> देखो शायरी का मतलब यही नहीं होता कि वो डीप हो, वो दिल टूटे या इस टाइप से हो, शायरी फनी भी होनी चाहिए, है ना। अब सिद्धू साहब है, नवजोत सिंह सिद्धू साहब है, हर तरह की शायरी करते हैं। तो ये एक शायरी का एक जो बना रखा है ना कि सिर्फ डीप और वैसी होनी चाहिए, ऐसा नहीं है सर। हर तरह की शायरी शायरी होती है, शायद, क्योंकि शायरी आपकी एक कला है।
Lovely, beautiful. Thank you so much Sagar for coming. अब बहुत ही डीप बातें रही लॉ को लेके, केसेस को लेकर के। आई थिंक जनता में बड़ी अवेयरनेस आएगी कि इन स्कैम से कैसे बच कर करें। Thank you for coming.
Thank you, thank you so much.